जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल में। दोस्तों 27 फरवरी को बुध का राशि परिवर्तन होने वाला है और ये जो बुध का राशि परिवर्तन होगा, ये कुंभ राशि में होगा। कुंभ राशि में यहाँ सूर्य और शनि विराजमान है पहले से ही और बुध के कुंभ राशि में आने से यहाँ त्रिग्रही योग का निर्माण हो जाएगा, यानी कि बुध की जो युति है वो शनि के साथ होगी और साथ में सूर्य के साथ भी होगी। तीन ग्रहों की युति होगी और इन युति का जो प्रभाव है वो बहुत अधिक देखने को मिलेगा। और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि ये जो बुध का राशि परिवर्तन है, इसका प्रभाव कुंभ राशि के लोगों पर और तुला राशि के लोगों पर किस तरह से होगा, किस तरह के लाभ आपको देखने को मिलेंगे, क्या आप उपाय कर सकते हैं, इन तीन ग्रहों की युति किस तरह के कमाल दिखाने वाली है। तो इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएँ हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती है। तो देखिए, बुध का जो कुंभ राशि में गोचर है, ये आपके जीवन में बहुत बड़े बदलाव लाने में सक्षम है, क्योंकि बुध को युवराज की उपाधि दी गई है और ये जिस भी राशि में उपस्थित होते हैं उसी के स्वामी के अनुसार ये फल देते हैं। बुध और शनि आपस में मित्रता राशि है, यानी मित्र हैं ये दोनों। दोनों के बीच की स्थिति बहुत अच्छी है। शनि जो है वो भी बुध को शत्रु नहीं मानते, इसीलिए शनि की जो मुख्य राशि है कुंभ राशि, यहाँ बुध का गोचर बहुत अच्छे परिणाम देने वाला होगा। यह आपके विचारों में दृढ़ता लाएगा, ये आपके जीवन को भी बहुत प्रभावित करेगा। और ये बुध क्या है, संदेश वाहक माने जाते हैं, संवाद कौशल के कारक है, वाणी को बड़ा अच्छा या बुरा बनाने की इनमें अं-, इनके अंदर क्षमता होती है। कभी तीखा बोलने वाले लोग, कभी मीठा बोलने वाले लोग, तो उनकी जो वाणी है उस पर बुध बहुत अधिक निर्भर करते हैं। व्यक्ति को बहुत सुंदर बनाते हैं, बुद्धिमान बनाते हैं, मानसिक रूप से मजबूत करते हैं, बुद्धि का विकास करते हैं। अब ये तो तिगड़ी होने वाली है, यानी तीन ग्रह जो होने वाले हैं, तीन ग्रहों की युति होने वाली है, जिससे व्यक्ति के अंदर राजनीति, कूटनीति, इन सभी चीजों का प्रभाव देखने को मिल सकता है। तो चलिए विस्तार से हम बात करेंगे। पहले बात करेंगे कुंभ राशि के बारे में, उसके बाद तुला राशि के बारे में। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए प्रथम भाव में बुध का गोचर हो रहा है। आपकी राशि के स्वामी शनिदेव वहां पहले से विराजमान हैं, सूर्य भी वहां विराजमान है। अब आठवें भाव के स्वामी और पंचम भाव के स्वामी हैं बुध आपके लिए। तो ये जो गोचर होगा ये क्या करेगा, ये एक तो आप अपनी बुद्धि का बहुत अधिक इस्तेमाल करेंगे, अपनी बुद्धि से अपने हर एक काम को निकालने में आप सक्षम होंगे। जो आपने जो विद्या प्राप्त की है वो आपके बहुत काम आएगी, वो आपको बड़ी से बड़ी मुसीबत से बाहर निकाल कर ले आएगी।
इस दौरान आपको बस अपनी नौकरी को लेकर थोड़ा सा सतर्क रहने की आवश्यकता होगी, क्योंकि नौकरी में अगर कुछ प्रॉब्लम चल रही है तो ज़्यादा सतर्कता रखनी होगी, क्योंकि यहाँ कुछ ना कुछ नेगेटिव चीज़ हो सकती है, कोई आपके खिलाफ साजिश रख सक, रच सकता है। तो बस यहाँ आप ध्यान रखें, बाकी चीज़ें आपके लिए बहुत अच्छी हैं। अगर आप व्यापार करते हैं तो व्यापार के उद्देश्य से ये समय आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। 16 मार्च तक बुध, मार्च तक बुध यहाँ रहेंगे और अच्छे रिज़ल्ट आपको देंगे। व्यवसाय करने वाले लोग जो हैं नई नई योजनाओं को क्रियान्वित करने का प्रयास करते नज़र आएँगे, जो आपको अपने भविष्य में अच्छा फल देंगे। नौकरी कर रहे लोगों को भी ये गोचर अपनी एक अलग पहचान बनाने में सफलता देगा। आपका काम बहुत मज़बूत रहेगा। देखिए, अगर आप मीडिया, इंश्योरेंस, ज्योतिष, रिसर्च, इन सभी क्षेत्रों से संबंधित कोई कार्य कर रहे हैं तो ये अवधि जो होगी 16 मार्च तक, ये अवधि आपकी प्रतिष्ठा को बढ़ाने का कार्य करेगी। साथ में आपकी आमदनी में भी वृद्धि लेकर आएगी, आमदनी में भी बढ़ोतरी आपको देखने को मिलेगी। शेयर बाज़ार में निवेश कर रहे हैं तो वहाँ थोड़ा ध्यान रखना है, सावधानी रखनी है, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं लेना है। जो इस राशि के विवाहित लोग हैं उनके लिए समय बहुत अच्छा रहेगा। जीवन साथी के साथ मिलकर भविष्य की नई नई योजनाएँ बनाएँगे, उनको कैसे आप क्रियान्वित कर सकते हैं उस पर भी आप सहमति दिखाएँगे। संतान की तरफ़ से अच्छी बातें सुनने को मिलेंगी और आपको उनकी तरक्की से प्रसन्नचित नज़र आएँगे। अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप में उत्तम सफलता प्राप्त करने की एक क्षमता है और आप कर पाएँगे। आपकी जो बुद्धि है उसमें बहुत अधिक बढ़ोतरी देखने को मिलेगी। अगर आप प्रेम संबंध में हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा समय है। आपका प्रेम परवान चढ़ेगा, आपसी समझदारी का विकास होगा, आपका रिश्ता परिपक्व होगा, एक दूसरे के अधिक करीब आप रहेंगे और अचानक से धन प्राप्ति के प्रबल संकेत भी बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। तो कुल मिलाकर अगर आप देखें तो बहुत अच्छा लाभ आपको देखने को मिलेगा। चलिए अब बात करेंगे हम तुला राशि के बारे में। तो देखिए, तुला राशि के लोगों के लिए बुध का जो ये गोचर है पंचम भाव में होगा और बुध क्या है, आपके नवम भाव के स्वामी है और आपके बारहवें भाव के स्वामी है। अभी गोचर क्या करेगा, तुला राशि के लोगों की आमदनी में अच्छी खासी बढ़ोतरी आपका करने वाला है। खुशी मनाने का समय है ये आपके लिए। बुध का कुंभ राशि में गोचर आमदनी में बढ़ोतरी लेकर आएगा और अगर आप पत्रकारिता के क्षेत्र से हैं, अभिनय के क्षेत्र से हैं, मीडिया के क्षेत्र से हैं, थिएटर या कला के क्षेत्र से संबंधित कार्य करते हैं या फिर आप लिखने का शौक रखते हैं तो इस दौरान आपकी कार्यक्षमता में बढ़ोतरी होगी। आपको अपनी इसी कला की बदौलत अच्छा मान सम्मान मिलेगा, अच्छे धन प्राप्ति के योग भी बनेंगे। आपकी प्रतिभा लोगों को नजर आएगी। आप अपने प्रयासों से सफलता अर्जित कर सकेंगे। आपके अंदर खुद को सुधारने का गुण भी होगा और आप अपनी कमियों से सीखकर उन्हें दूर करने की कोशिश भी करेंगे।
स्टूडेंट्स की बात करूँ तो स्टूडेंट्स के लिए तो समय और भी अधिक लाभदायक है। उन्हें अपने विषय पर, सब्जेक्ट पर पकड़ बनाने का अच्छा मौका मिलेगा और इसका परिणाम ये होगा कि उसके रिजल्ट आपको अच्छे देखने को मिलेंगे। अगर आप किसी के साथ प्रेम संबंध में हैं तो अपने प्रियतम से किसी भी बात को, किसी भी तरह की बात है उसको छुपाए बिल्कुल नहीं। अगर आप ऐसा करते हैं तो ये जो छुपाना है ये आपके रिश्ते के लिए नुकसानदायक हो सकता है। संतान को लेकर इस समय कुछ चिंताएं मन में रह सकती हैं, लेकिन अगर आपकी संतान मेधावी है तो प्रतिभा से, अपनी प्रतिभा से आपको खुश भी कर देगी। अपने किसी खास व्यक्ति से दिल की बातें कहने के लिए ये बहुत उत्तम समय रहेगा। आप अपने दिल की बातें उनके साथ शेयर कर पाएंगे। मन में कोई बोझ हो तो उसे आप उतार दें। किसी अपने ऐसे के सामने मन के बोझ को उतार दें जिसके सामने आप खुलकर बात कर सकते हैं। इससे आपको राहत महसूस होगी। नौकरी में बदलाव के योग भी बनेंगे और बदलाव होना तो देखिए आपके लिए यहाँ संभव है। अगर आप राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं तो ये समय राजनीति के क्षेत्र से जुड़े लोगों के लिए बड़ा अच्छा है, क्योंकि ये समय क्रांति लेकर आ सकता है। सोशल मीडिया के थ्रू आप लोगों से जुड़ सकते हैं। सोशल मीडिया पर धूम रहेगी। ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें सोशल मीडिया के थ्रू लोगों से जुड़े, अपनी बातें लोगों तक पहुंचाएं, अपने विचारों से लोगों को सहमत कर पाएं। मीडिया पर कोई मुद्दा मुद्दा अगर चल रहा है तो उस मुद्दे पर आपको बोलने का प्रयास करना होगा। तो आपको ध्यान रखना है, बस अपनी वाणी का सही से इस्तेमाल करना है और उसी के बल पर आपको एक अलग पहचान भी मिलने से कोई नहीं रोक पाएगा। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें।